हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope you all are very well. प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बेसिकली बात करेंगे कि अभी के टाइम में आपको तैयारी कैसे करते रहना है, कीप गोइंग कैसे आप कर सकते हो, कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो अभी आपको दिक्कतें दे रही हैं। प्यारे दोस्तों, आपको पता है हमारी रिवीजन क्लासेस लॉन्च हो चुकी हैं और रिवीजन क्लासेस में अगर आपको ज्वाइन करना है, क्योंकि एक ही दिन हुआ है, तो आप क्या कर सकते हो, पाँच रुपया पेमेंट करके, और डिस्क्रिप्शन में WhatsApp का लिंक है, वहाँ पे आप बात भी कर सकते हो। सारी फैसिलिटीज मिलेंगी, आपकी रिवीजन करा दी जाएंगी, लास्ट टाइम में आपका मोटिवेशन, गाइडेंस सब कुछ मिलेगा। आप अनम्यूट करके टीचर से बात कर सकते हो। काफ़ी बेहतरीन टीचमिंट एप्लीकेशन पे रिवीजन क्लासेज हमारी चल रही हैं, तो आप ज्वाइन करने से काफ़ी फायदे होंगे। WhatsApp पे इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। अब BHU के admit card, PG admit card, Delhi university और exam date, इन सब से बातें करेंगे हम। इन सब के रिगार्डिंग क्या-क्या अपडेट है, क्या-क्या आपके काम की बातें हैं, वो सब जानेंगे। उससे पहले ये जान लो कि अभी तैयारी करते रहना ज़्यादा जरूरी है, ठीक है। नो मैटर आप किस तरीके से पढ़ रहे हो, बट पढ़ते रहोगे ये ज़्यादा काम आएगा। ये दिल्ली यूनिवर्सिटी का ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है। यहाँ पे क्लियरली कहा जा रहा है for recently information and update, जो भी चीज़ें हैं यूजी पीजी एडमिशन, ये आपको यहाँ मिल जाएगा, ठीक है। पीएचडी एडमिशन, जो भी चीज़ की आप इंफॉर्मेशन चाहते हो वो यहाँ पे आपको मिल जाएगा। सारी इंफॉर्मेशन देखो, रजिस्ट्रेशन के रिगार्डिंग, पीएचडी, हर तरीके के आपके जो नोटिस है, मतलब pg exam से हो या यूजी एग्जाम से हो, ये सब यहाँ पे है, ठीक है। अब मुद्दे की बात ये है कि यहाँ पे कोई ऐसा, जैसे आप यूजी में देखोगे तो यूजी में आपको दिख जाएगा कि क्या-क्या एडमिट कार्ड कब आया, ये सब आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट, जनरल गाइडलाइन आपको दिख जाएंगे। बट मुद्दे की बात यही है कि अभी तक पीजी के बारे में ऐसा कुछ नहीं आया है, ठीक है। पीजी के बारे में जैसे आएगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, तो परेशान होने की जरूरत नहीं है। दूसरे यूनिवर्सिटी की अगर बात करें, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की, तो इसकी दो वेबसाइट है। एक तो आप यहाँ भी देख सकते हो, ठीक है, अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट एकेडमिक सेशन 2022-23, पोस्ट ग्रेजुएट और पब्लिक नोटिस जो भी होगा, रजिस्ट्रेशन का, ये यहाँ से भी आप जा सकते हो वहाँ पे, यानी कि एनटीए के वेबसाइट से। सबसे इजी क्या हो रहा है अभी BHU वाले बच्चों के लिए, एनटीए के ऑफिशियल वेबसाइट पे चले जाओ, ठीक है। और एनटीए के जब वेबसाइट पे आप चले जाओगे तो आपको अभी तो ये डिस्क्लेमर दिखा रहा है, बट यहाँ पे आपको बहुत सारे about us, information, bulletin, e services, है ना, सब चीज यहाँ पे आपको दिख रहा है। आपको करना कुछ नहीं, पब्लिक नोटिस पे आना है। अगर वो एडमिट कार्ड देंगे ना तो सबसे पहले पब्लिक नोटिस पे वो नोटिफाई करेंगे। देखिए पिछली वीडियो में मैंने बताया था कि Allahabad University का आ चुका है, चूंकि आ चुका था तो मैंने उसका टाइम टेबल आपको दिखा दिया था, इस इस दिन को इस इस एग्जाम है। वैसे ही इन सब का भी आएगा, मैं आपको दिखा दूंगा उसके पर्सनल ऑफिशियल वेबसाइट से या फिर यहाँ से। बेसिकली क्या है कि अगस्त में आप तैयार रहो, एग्जाम्स होने लगेंगे और आपको एग्जाम के लिए तैयार रहना है। अब लास्ट टाइम में क्या होता है, हर एक स्टूडेंट की प्रॉब्लम ये होती है कि उसे लगता है कि सब कुछ पढ़ रहा है, याद नहीं रह रहा है, भूल जा रहा है। तो एक चीज तो पहले दिमाग से निकाल दो कि एडमिट कार्ड आएगा और आपको पता नहीं चलेगा, ऐसा होता ही नहीं है, क्योंकि वो ईमेल करते हैं, फोन पे मैसेज करते हैं, उसके बाद आपको वो बार बार पोक करते हैं, पोक इन द सेंस कि आपको बार बार याद दिलाते हैं कि भैया ये तुम्हारा है काम, ये तुम डाउनलोड करके रख लो, ठीक है, ये है उनका चीज। पहले सिटी इंफॉर्मेशन देंगे, उसके बाद आपको मेन सेंटर का नाम देंगे। ये मत सोचना कि पहली ही बार में आपको दोनों दे दे। चलो, तो ये चीजें हो गई। एनटीए के वेबसाइट पे भी आपने देख लिया, बनारस हिंदू कहीं भी अपडेट अभी तक कोई नहीं है, तो आपको ये परेशानी पहले तो दिमाग से हटा दो। दूसरी चीज है कि अभी लास्ट टाइम में आप तैयारी कैसे सस्टेन कर सकते हो, ये बड़ा चैलेंज है, क्योंकि तैयारी करने के लिए सबसे बड़ा चीज क्या है कि आपको मोटिवेशन की जरूरत है, और लास्ट टाइम में ये डाउन हो जाता है, मैं जानता हूँ। तो पहला काम आपको जो करना है कि आपको जब भी लगे बोर्डम लगे, बोर हो जाओ आप, लगता है सबको लगता है, तो एक चीज ध्यान रखना कि आपने इसे स्टार्ट क्यों किया था, इसलिए तो स्टार्ट नहीं किया था ना कि लास्ट टाइम में जा करके आप बोर हो जाओ। आप मान लो कि आप बोटिंग कर रहे हो या किसी नदी में आप बोट पे घूम रहे हो, यार आपको पहले मन था कि हाँ उस किनारे में जाऊं और वहां ना सुंदर सुंदर चीजें हैं उसको देखूं, लेकिन क्या होता है कि जैसे आप उस किनारे पे पहुंचते हो तो मन करता है यार पिछला किनारा जहां से मैं आया था वही ठीक था। तो ऐसा सबको लगता है कि उस किनारे जाऊंगा, थोड़ा डर लास्ट में लगता है, लेकिन अगर आप नहीं उतरोगे उस किनारे, उस स्ट्रीम को पूरा पार करके, तो आप दूसरे वाला जो किनारा है, जो खूबसूरती है, वो नहीं देख पाओगे। तो ये चीजें होती हैं, सबको डर लगता है, लास्ट टाइम में घबराहट होती है। मेरे जो पेड स्टूडेंट हैं उनको भी लग रहा है ऐसा कि उन्हें कुछ याद नहीं रह रहा है, बट ऐसा वास्तविकता में नहीं है। जो चीज आप याद, एक प्रैक्टिकल आपको चीज बताता हूँ, जो आपको याद नहीं लग रहा है कि नहीं याद हो रहा है या भूल गया हूं मैं, उसे एक बार रिवीजन करके देखो, आपको पता चलेगा अरे ये तो याद है, ये तो मैं खामखा डर रहा था। इससे क्या होगा, कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा। जो भी चीज लगे, जो सब्जेक्ट लगे आपको, कोई भी सब्जेक्ट वो हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, पॉलिटी, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, कुछ भी हो सकता है। लग रहा है कि अरे ये तो मैं भूल रहा हूँ, मुझे आर्टिकल्स नहीं याद आ रहे हैं, मुझे इंग्लिश नहीं पता चल रहा है, हालांकि आप रोज पढ़ते हो, डेली पढ़ते हो, लेकिन ऐसा लगता है। इसलिए होता है क्योंकि एग्जाम से पहले की ये घबराहट नेचुरल है, सबको होता है, हमारे पूर्वजों को भी होता था, जो पहले पढ़ते थे उनको भी हुआ था। तो आपको क्या करना है, वही टॉपिक खोलना है और उसको एक बार देखना है। तो अरे तो आपको थोड़ी देर में ध्यान आएगा, अरे यार ये तो मुझे याद था, मैं तो खामखा घबरा रहा। तो ये इंटरनल इनहेरेंटली जो आपका सबकॉन्शियस माइंड है वो कैप्चर कर लेगा इस बात को। तो आप जो ये धीरे धीरे सोच रहे हो ना कि धीरे धीरे ये निकल जाएगा दिमाग से, बात समझ में आ गया आपको? ये चीज आपको बरकरार करनी है। तो पहली चीज क्या करनी है कि आपको ये डर को दूर भगाना है। दूसरा चीज, कीप गोइंग। अगर आप बोर हो जाते हो लास्ट टाइम, अरे यार एग्जाम नहीं हो रहा है, कब एग्जाम होगा, ठीक है, सबसे बड़ी चीज आपको ध्यान रखना है हेल्थ का।
हेल्थ अगर आपका ठीक है, ठीक है, हेल्थ अगर आपका ठीक है तो आपको कोई नहीं हरा सकता है। हेल्थ इज वेल्थ ऐसे ही नहीं कहते हैं, क्योंकि अगर दो दिन भी अगर आपको मान लो नॉर्मल सर्दी जुकाम भी हुआ तो उसका असर चार पांच दिन तक रहता है। और पता है अगर आपने चेन ब्रेक कर दिया, पढ़ाई का जो चेन है उसको अगर आपने ब्रेक कर दिया तब तो आप फिर हार जाओगे। ये चीज आप कंटिन्यू रखो, पढ़ाई का चेन आपको ब्रेक नहीं करना है। यार आपके सामने अभी यूनिवर्सिटी का बहुत अच्छा अच्छा लोगो दिख रहा है, सोचो उस दिन को जब वो आप वहां जाओगे और घूमोगे फिरोगे, रात में यूनिवर्सिटी की कैंपस की खूबसूरती देखोगे, कितना अच्छा लगेगा आपको। हर चीज आपको बेहतरीन ढंग से मिलेगा, एक वर्ल्ड क्लास यूनिवर्सिटी में पढ़ोगे। तो जब भी बोर हो जाओ तो अपना चेन मत तोड़ो। मान लो आप एक घंटा पढ़ते थे, आप पचास मिनट ही पढ़ो, लेकिन पढ़ो। चेन अगर तोड़ दोगे तो आपको स्टार्ट करने में फिर शुरू से स्टार्ट करना पड़ेगा। ये एक बहुत बड़ी बात मैं बता रहा हूँ। तो कीप गोइंग, अगर आप बोर भी हो जाते हो तब भी पढ़ाई बरकरार रखो, ठीक है, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। मोस्ट इंपॉर्टेंटली ये एक बेसिक चीज थी। अब बात करते हैं कि जिनकी पढ़ाई होगी वो रिवीजन कैसे कर सकते हैं। पहली चीज मैंने बताया रिवीजन क्लास। दूसरी चीज है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में यानी नीचे आपको मिल जाएगा बहुत सारे प्लेलिस्ट का लिंक। अगर आपने पढ़ाई कर लिया है, जो पेड कोर्सेज के बच्चे हैं उनको मैंने प्रैक्टिस सेट दे दिया है, दो प्रैक्टिस सेट कंप्लीट हो चुके हैं, फिर तीसरा भी आज कल में उन्हें मिल जाएगा। लेकिन जो बच्चे फ्री वाले हैं, प्लेलिस्ट में आपको लगभग चालीस पचास प्रैक्टिस सेट मिल जाएंगे एक सब्जेक्ट के, और एक, एक प्रैक्टिस सेट में बीस क्वेश्चन है, तो आपके वन थाउजेंड से एबव क्वेश्चन आप कर पाओगे सभी सब्जेक्ट के। और जब इतना कर लोगे ना तो आपको एग्जाम में डर नहीं लगेगा, सबसे बड़ी चीज ये है। तो आप इसको कर लेना, ये काफी इंपॉर्टेंट है। प्लेलिस्ट का लिंक सबका दिया गया है डिस्क्रिप्शन में, और आप सब जब कंप्लीट कर लोगे कॉन्फिडेंस बूस्टअप हो जाएगा। प्रैक्टिस करने से इंपॉर्टेंट चीजें नोट भी करोगे और सब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन वहां रखे गए हैं। रिवीजन जारी रखना है आपको। और जो बच्चे प्लेलिस्ट देख चुके हैं, सारे वीडियो जो इंपॉर्टेंट मैंने क्लासेज पढ़ाए हैं वो टू एक्स पे करके रिवाइज कर ले। लास्ट टाइम में कंटिन्यूटी बरकरार रखें, पढ़ाई छोड़े नहीं, ये ध्यान रखें कि चेन आपको नहीं तोड़ना है। चेन अगर आपने तोड़ दिया तो फिर आपको स्टार्ट करने में ज़्यादा समय लगेगा। पढ़ाई करो, रेगुलर करो। अगर मन बोर हो जाता है म्यूजिक सुन सकते हो, आप कुछ देख सकते हो, लेकिन ज़्यादा देर नहीं। म्यूजिक सुन के पढ़ाई करना भी एक ऑप्शन होता है, बट उसे डेविएशन नहीं होना चाहिए। तो ये लास्ट टाइम आपको काफ़ी हेल्प करने वाला है। सो जस्ट ये गाइडेंस वीडियो था। कुछ और क्वेरी हो तो ज़रूर हमें बताइए। Thank you so much.